जीवाना के दैवा फोटा पर वहा फ्रूटली अनार मंडी का सुबारम पहले दिन बड़ी संक्या में किसानों बेची अनार पहले दिन सुबारम मौरत में 351 रुपे प्रती किलू भावसी भीकी अनार शैला शेत्र में बहु आयात मात्रा में अनार की उपज हो रही है ऐसे में महाराष्ट्रा साहित विबिन राजियों के व्यापारी भी यहां अनार को देखते हुए आक्रशित है जीवाना कस्बे के पास सनीवार को शांगाना पटा दैवा में फ्रूटली अनार मंडी का सुबारम भीकी वही 200 ग्राम प्लस वजन की अनार को पहले दिन 113 रुपे एवं 100 ग्राम प्लस वजन की अनार 91 रुपे में किसानों की अनार की भाव रहा मंडी का पहले दिन ओसतन 82 से 100 रुपे के बीच रहा आपको बता दें कि पहले जीवाना में एक अनार की मंडी होने से किसानों की अनार को व्यापारी मन मरजी की भाव से किसानों को परतारित करते थे ऐसे में अब एक और अनार की मंडी खुल जाने से खुली बोली से अनार भीगने पर किसानों को अनार के अच्छे भाव मिल सकेंगे मंडी संसालक सदाबाउजादव ने बताया कि हम किसानों के हितों को ध्यान में रखते हुए अनार की खरीददारी करेंगे वही सदाबाउजादव ने इस मौके पर किसानों को संबोदित करते हुए कहा कि किसानों की मेहनत का फल उन्हें मिलना चाहिए उन्होंने कहा कि कई वैपारी किसानों को ठगने का काम करते हैं लेकिन हम किसानों को उचित भाव देकर खुशाल करेंगे उन्होंने कहा कि किसान ही संपुन मानव को अनाज देने का काम करता है ऐसे में किसान की उपल्स के साथ में छलावा नहीं करना चाहिए इस मौके पर मांगिलाल, विक्रम माली, दिलीप कुंबार, निलिश, सिनोलिकर, महादेव जादव साइथ मंडी के प्रोपराइटर एवं माराष्ट्रा, हरियाना, बिहार, बैंगलू साइथ, विबिन्द राजियों के अनेको व्यापारी मौजुद थे मंडी सुबारम कारेकरम का मंच संचालन, पूने इन्विशिटी में सेवा दे चुके, प्रोपेसर निलिश, सिनोलिकर ने किया, किसानों को मंडी एवं अनार के एक्सपोर्ट के बारे में जानकरी देते हुए, कम पोदों से अधिक मात्रा में अनार की पैदावर ले ली जा स के को विश्तार में बताया, सिनोलिकर ने मीडिया से खात बातसीत करते हुए कहा कि यहां, इस्ताई रूप से फुरूटली अनार मंडी का सुबारम किया गया है, अब हम यहां के ख्यत्र के किसानों को अनार की खेती को लेकर, विशेष जानकरी देकरां, अनार की खेती से, किसानों को कैसे उनत बनाया जा सके इस विशे को ध्यान में रखते हुए किसानों के खेत में जाकर किसानों को अनार की अच्छी क्वालिटी एवं कम लागत में अधीक पैदावार ली जा सके ऐसी ट्रेनिंग दे कर यहां किसानों को फाइदा पहुचाने का परियास करेंगे उन्होंने ये भी कहा कि अनार मंडी खुल जाने से किसानों की अनार को अच्छे से अच्छे भाव देकर खरीदेंगे ताकि किसानों को अपनी मैनत का फल मिल सके पहले दिन अनार मंडी में करीब धाइसो ट्रेक्टर टोली में अनार भर कर किसान आए पहले दिन अच्छे भाव मिलने पर किसानों के चैरे पर खुशी देखी गई झाल हाव